तारड़ साहब, एक बहुत बड़ी डिप्लोमेटिक सेटबैक हुआ है पाकिस्तान के लिए, और वो ये है कि हाल ही में आपको पता है एक वर्चुअल समिट हुई थी ब्रिक्स की, जिसमें ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका ने पार्टिसिपेट किया और उसके बाद एक डायलॉग हुआ ऑन ग्लोबल डेवलपमेंट के ऊपर, जिसमें कुछ सतारह सेवनटीन ममालिक के हेड्स ऑफ स्टेट और गवर्नमेंट को बुलाया गया, लेकिन चीन ने पाकिस्तान को नहीं बुलाया क्योंकि
तीन दिन से पाकिस्तानी सोशल मीडिया पर एक तस्वीर शेयर करवाते हुए नज़र आ रहे थे और उस पर सवाल उठा रहे थे, और वो तस्वीर थी ब्रिक्स के एक इजलास की, एक सेशन की, और उस पर सवाल ये उठाया जा रहा था कि पाकिस्तान कहाँ है, पाकिस्तान इस सेशन में क्यों नहीं शामिल हुआ, पाकिस्तान ने इस इजलास में शिरकत क्यों नहीं की, पाकिस्तान इससे एबसेंट क्यों है, यहाँ पर क्यों नज़र नहीं आ रहा।
है कि चाइना और पाकिस्तान की बहुत अच्छी दोस्ती है, हर मुश्किल वक्त में चाइना पाकिस्तान के साथ खड़ा हुआ है, लेकिन अब इस टाइम पाकिस्तान पे बहुत मुश्किल वक्त है, चाइना उस तरीके से हमें सपोर्ट नहीं कर रहा जैसे करनी चाहिए, इवन इग्नोर कर रहा है और इंडिया के साथ ताल्लुकात बेहतर कर रहा है। क्या समझ?
प्रधानमंत्री की कुर्सी से इतना लोभ मत करो, इतनी लालच मत करो, इतना उससे इतना लगाव मत करो कि you compromise on your country. Imran Khan ने यही बात करी है। जहां तक आपने बोला न्यूट्रल रहे फौज, देखिए साहब ऐसा है, फौज तो कभी न्यूट्रल नहीं रही। इमरान खान जो गुहार लगा रहा है अपनी खुद की फौज से, वो किस बात की गुहार लगा रहा है?
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका भारत की आवाज़ न्यूज़ चैनल में। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, ब्रिक्स का समिट हुआ है जिसमें Bharat के साथ बाकी भी काफ़ी ज़्यादा देशों ने एंट्री की है, लेकिन इसमें Bharat Kay Kehnay Pay China Nay Pakistan को आमंत्रित नहीं किया, जिससे पूरे पाकिस्तान में और पाकिस्तानी मीडिया में बवाल मच चुका है। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने लगी है। आज हम देखेंगे कि पाकिस्तानी मीडिया किस तरह बुरी तरह से रोता है, तो आखिर तक वीडियो देखिएगा। Thank you for watching this video. जय हिंद।
तारड़ साहब, एक बहुत बड़ी डिप्लोमेटिक सेटबैक हुआ है पाकिस्तान के लिए, और वो ये है कि हाल ही में आपको पता है एक वर्चुअल समिट हुई थी ब्रिक्स की, जिसमें ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका ने पार्टिसिपेट किया और उसके बाद एक डायलॉग हुआ ऑन ग्लोबल डेवलपमेंट के ऊपर, जिसमें कुछ सतारह सेवनटीन ममालिक के हेड्स ऑफ स्टेट और गवर्नमेंट को बुलाया गया, लेकिन चीन ने पाकिस्तान को नहीं बुलाया क्योंकि उसकी जो सरबराही है वो चाइनीज प्रेसिडेंट शी जिनपिंग कर रहे थे। और आज पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस ने बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में और इसमें ये कहा है कि बेसिकली जो ब्रिक्स की एक, जो ब्रिक्स ऑर्गेनाइजेशन है उसके एक मेंबर की वजह से पाकिस्तान की पार्टिसिपेशन ब्लॉक की गई है, यानी कि इंडिया की बात कर रहे थे पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस के स्पोक्स पर्सन। आप इस डिप्लोमेटिक सेटबैक को कैसे देखते हैं और ये आइंदा के लिए पाकिस्तान के लिए मजीद क्या चैलेंजेस इससे हो सकते हैं?
चीमा साहब, इस चीज के बारे में मैं इसको दो तीन मुख्तलिफ पोर्शन के अंदर इसको डिवाइड करना चाहता हूं। सबसे पहला तो पोर्शन ये है, इसके क्या चाइना Bharat को एज ए कस्टमर लूज कर सकता है पाकिस्तान की दोस्ती को कंपेयर किया जाए?
क्या पाकिस्तान की दोस्ती के खातर चाइना अमेरिका के साथ रिलेशनशिप खराब कर सकता है? ये दो सवाल। अब इस दो सवालों का जवाब यह है कि पिछले पिछले पचास सालों में चाइना की तरक्की क्या है? चाइना की तरक्की ज्यादा से जो मैं एज एन अमेरिकन मैं शायद हो सकता है इसमें एग्जैजुरेट कर रहा हूं, लेकिन काफी हद तक मैं इसमें मैं ठीक हूं कि चाइना ने अमेरिकन इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी थेफ्ट के रिजल्ट में तरक्की की पिछले पचास सालों में। चाइना खुद आईफोन नहीं बना सका, वो अमेरिका ने बनाया, उसकी कॉपी की गई। फेसबुक बना तो यहां बना है, ट्विटर अकाउंट बना तो यहां बना है, कोका कोला सारी दुनिया पी रही है, चाइनीज ब्रांड आप देख रहे हैं उनके हालात क्या है। बल्कि चाइनीज प्रोडक्ट जो है वो ज्यादातर दुनिया में मशहूर है कि बीइंग not durable, copy duplication होती है उसमें।
और इन ख़बरों का ताल्लुक इस चीज़ से जुड़ा है कि पाकिस्तान इस वक्त ग्लोबल फोरम पर कहाँ खड़ा है, हम कहाँ स्टैंड कर रहे हैं, हमारे दोस्त कौन है और हमारे दुश्मन कौन है, हम किसके दोस्त हैं और हम किसके दुश्मन हैं, और जो हमारे दोस्त हैं क्या वाकई वो हमारे दोस्त हैं। इन तमाम सवालों का जवाब मिलेगा अभी। दो तीन दिन से पाकिस्तानी सोशल मीडिया पर एक तस्वीर शेयर करवाते हुए नज़र आ रहे थे और उस पर सवाल उठा रहे थे, और वो तस्वीर थी ब्रिक्स के एक इजलास की, एक सेशन की, और उस पर सवाल ये उठाया जा रहा था कि पाकिस्तान कहाँ है, पाकिस्तान इस सेशन में क्यों नहीं शामिल हुआ, पाकिस्तान ने इस इजलास में शिरकत क्यों नहीं की, पाकिस्तान इससे एबसेंट क्यों है, यहाँ पर क्यों नज़र नहीं आ रहा। अब फॉरेन अफेयर्स की तरफ से आसिम इफ्तिखार साहब ने एक स्टेटमेंट जारी की है जिससे पता चला है कि पाकिस्तान ब्रिक्स के उस इजलास में क्यों नहीं गया जिसमें परमानेंट मेंबर्स के अलावा तकरीबन टू डज़न से ज़ायद चौबीस से ज़्यादा कंट्रीज़ ने शिरकत की। एक हाई लेवल डायलॉग था ये ब्रिक्स का जिसमें 24-25 कंट्रीज़ शामिल हुए। वो कंट्रीज़ के जो उसके मेंबर नहीं हैं लेकिन फिर भी उनको शामिल किया गया, लेकिन उसमें पाकिस्तान को इनवाइट नहीं किया गया। अच्छा, इसमें स्पोक्स पर्सन आसिम इफ्तिखार साहब ने जो कहा, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने ब्रिक्स इजलास की कामयाब मेज़बानी पर चाइना को मुबारकबाद पेश की है और मुबारकबाद पेश करते हुए ब्रिक्स के तंजीम के एक मेंबर कंट्री की जानिब से पाकिस्तान को इजलास में शिरकत से रोकने पर अफसोस का इजहार किया। यानी पाकिस्तान ने चाइना को कहा है कि जी बड़ी बड़ी मुबारकबाद कि आपने इजलास करवाया, कंडक्ट किया, लेकिन इसमें एक मेंबर ने हमें शामिल होने से रोक दिया। अच्छा, उन्होंने मेंबर का नाम नहीं बताया, मतलब वो नाम बता देते, आसिम इफ्तिखार साहब से हम बात करें, वो नाम कहने में क्या हरज था, बताते। देखें ब्रिक्स के कितने कंट्रीज़ हैं जो परमानेंट मेंबर्स हैं, आपको बता ही देते हैं। ब्राज़ील है, रशिया है, चाइना है, साउथ अफ्रीका है और भारत है। अब ना तो हमें ब्राज़ील से कोई प्रॉब्लम है, ना ब्राज़ील को हमें प्रॉब्लम है कोई, रशिया को भी हमसे कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अभी तो इमरान खान विज़िट करके आए हैं, उनको तो बड़ा जो है वो लाडला होना चाहिए इस वक्त प्रेसिडेंट पुतिन का। फिर आप साउथ अफ्रीका को भी हमसे कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर चाइना तो हमारा शहद से मीठी, समंदर से गहरी और पहाड़ों से ऊंची दोस्ती है।
तो फिर एक भारत रह जाता है कि जिसको पाकिस्तान से प्रॉब्लम हो सकती है और है। तो इससे ही पता चलता है कि इंडिया ने पाकिस्तान को ब्रिक्स के उस इजलास में शरीक होने से रोका है जिसमें 24-25 से ज़्यादा कंट्रीज़ शामिल हुई।
ज़बरदस्त। मेरा आज का क्वेश्चन ये है कि हमें हमेशा से यही बताया जाता रहा है कि चाइना और पाकिस्तान की बहुत अच्छी दोस्ती है, हर मुश्किल वक्त में चाइना पाकिस्तान के साथ खड़ा हुआ है, लेकिन अब इस टाइम पाकिस्तान पे बहुत मुश्किल वक्त है, चाइना उस तरीके से हमें सपोर्ट नहीं कर रहा जैसे करनी चाहिए, इवन इग्नोर कर रहा है और इंडिया के साथ ताल्लुकात बेहतर कर रहा है। क्या समझते हैं इस हवाले से?
अ, सबसे पहली बात तो यह है कि इंटरनेशनल रिलेशंस की ज़ुबान में अगर देखा जाए तो यहाँ पे दो मेन ब्लॉक्स हैं। एक जो है रशियन और चाइनीज़ का ब्लॉक और एक है यूएस का ब्लॉक। तो पाकिस्तान कंफ्यूज है, दरमियान में है। वो कभी चाइनीज़ के ब्लॉक में जाता है, कभी यूएस के ब्लॉक में जाता है। जबकि इंडिया ने अपनी जिस तरह अगर कंपेयर किया जाए, इंडिया ने अपनी न्यूट्रल पॉलिसी रखी हुई, तो वो यूएस के साथ भी अच्छे ताल्लुकात रखे हुए हैं।
बिल्कुल ऐसे ही है। आपको बताता चलूँ, शायद आपको पता हो कि इस हफ्ते में नरेंद्र मोदी साहब ने पाँच से छः मीटिंग्स की हैं। उन्होंने चाइना के साथ भी मीटिंग की है, यूएस पे भी मीटिंग पे गए हैं। इसके अलावा जी जी सेवन की मीटिंग हुई थी, उसके अंदर भी ये जो मीटिंग हुई है इंडिया उसका पार्ट भी नहीं था, लेकिन फिर भी उसे इनवाइट किया गया। यानी उसने तमाम ममालिक के साथ अपने रिलेशन को बेहतर रखा हुआ है।
इसी तरह मैं आपको मज़ीद एग्जांपल बताता चलूँ कि जो इंडिया है वो ब्रिक्स का पार्ट भी है जो कि चाइनीज़ अलायंस है।
बिल्कुल बिल्कुल।
इसी तरह वो क्वाड जो कि यूएस अलायंस है उनका पार्ट भी है। तो उन्होंने एक उनकी जो पॉलिटिकल लीडरशिप है, चूँकि वो जेन्युइन है, अवाम की रिप्रेजेंटेटिव है, तो उनको समझ आता है कि हमने अपने मुल्क की पॉलिसीज़ इंटरनेशनल लेवल पे कैसे बना
तो यहाँ पे जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव हैं वो क्या जेन्युइन और अवाम के रिप्रेजेंटेटिव नहीं?
नहीं, यहाँ की जो रिप्रेजेंटेटिव है वो बिल्कुल पॉलिटिकल इंजीनियर्ड होते हैं, वो किसी और के इशारों पे आते हैं, उनकी पॉलिसीज़ उनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करते हैं, आवाम की आवाम का जो इंटरेस्ट है उन उसको प्रोटेक्ट नहीं करते हैं, क्योंकि अगर उन्होंने आवाम का इंटरेस्ट प्रोटेक्ट करना था तो वो एक ऐसा न्यूट्रल पॉलिसी बनाते कि वो किसी भी ब्लॉक का हिस्सा ना बनते।
ठीक है, ठीक है। जिधर से जिधर से पाकिस्तान को फ़ायदा होता, पाकिस्तान की अवाम को फ़ायदा होता, उसके साथ ताल्लुक बनाते। ये तो नहीं करते कि चाइना दोस्त है, इंडिया दुश्मन है, चाइना के साथ ट्रेड करनी है, उसके साथ नहीं करनी, इस तरह तो ना करते।
पॉलिटिकल साइंस की ज़ुबान में कहते हैं कि there is no permanent enemy or friend in international relations.
ज़बरदस्त,
तो जब आप एक मुल्क के साथ ताल्लुकात बनाते हैं तो उसमें दोस्त और दुश्मन नहीं होता।
ठीक है,
जहाँ पे आपके मुल्क का इंटरेस्ट है, जहाँ पे आपके अवाम का इंटरेस्ट है, तो वही आपके वही दोस्ती आपके लिए बेहतर है, उनके साथ अच्छे ताल्लुकात रखना आपके लिए बेहतर है।
ठीक है।
इमरान खान को फिर भी ग्रेसफुली छोड़ देनी चाहिए थी कुर्सी, और ये एग्जांपल आप महाराष्ट्र में देख रहे हैं। इंडियंस को ये बड़ी बात नहीं लगती जो उद्धव ठाकरे ने करा ना, वो इंडियंस को बोले करे तो क्या, वो तो छोड़ना ही था। इंडियंस का एटीट्यूड, क्योंकि इंडियंस यही देखते आ रहे हैं, उन्होंने प्रधानमंत्री ऐसे देखे हैं भारत में।
जैसे आपने अटल जी की वो स्पीच सुनी होगी कि जा रहा हूं राष्ट्रपति जी से मिलने अपना इस्तीफा देने के लिए, कहानी खत्म हो गई, एंड ऑफ स्टोरी। प्रधानमंत्री की कुर्सी से इतना लोभ मत करो, इतनी लालच मत करो, इतना उससे इतना लगाव मत करो कि you compromise on your country. Imran Khan ने यही बात करी है। जहां तक आपने बोला न्यूट्रल रहे फौज, देखिए साहब ऐसा है, फौज तो कभी न्यूट्रल नहीं रही। इमरान खान जो गुहार लगा रहा है अपनी खुद की फौज से, वो किस बात की गुहार लगा रहा है? वो इसी बात की तो लगा रहा है कि तुम लोग न्यूट्रल मत रहो, क्योंकि उसको पता है कि the army is not neutral, it has never been neutral. Pakistan का देखिए, जनरल बाजवा अपने आप में, you know, I think that he is a good man अपने आप में, but institutionally, institutionally Pakistani army has always been involved. देखिए, अगर आपको ये चाहते हैं ना, अगर ये चाहते हैं आप कि पाकिस्तानी फौज अलग रहे, तो ये जो आपने आईएसआई के अंदर पॉलिटिकल विंग बना रखा है ना, आप इसको डिसॉल्व करिए। आईएसआई जैसे इंडिया में है, इंडिया में एक एजेंसी है फॉरेन इंटेलिजेंस के लिए और एक एजेंसी है डोमेस्टिक के लिए। आपके यहाँ एक ही आईएसआई, वही सबसे बड़े चौधरी हैं गांव के, वो बोलेंगे क्या करना, ऐसा थोड़ा ना होता है। You can not give too much of power to one agency. आप लोगों ने यही गलती करी, आपने too much of power to ISI, too much of power to the army, क्योंकि बगल में हिंदू है वो आके खा जाएगा, ये आ जाएगा वो, तो एक कॉन्स्पिरेसी थ्योरी बनाई, नेशनल सिक्योरिटी स्टेट बनाया। जो इमरान खान कह रहा है वो गलत हो सकता है अगर एक नॉर्मल तरीके से, एक नॉर्मल मुल्क में अगर हम बात करें तो इमरान खान कह रहा है वो गलत कह रहा है, लेकिन पाकिस्तान के अगर लिहाज से आप बात करेंगे तो इमरान खान गलत नहीं कह रहा है आरज़ू जी। इमरान खान तो वही कह रहा है कि जो अयूब खान ने करा है, जो याह्या खान ने करा है, जो जियाउल हक ने करा है, जो परवेज मुशर्रफ ने करा है। बस वो आर्मी से ये कह रहा है कि तुम मत कुर्सी पे बैठो, तुम मुझे बैठा दो कुर्सी पे, एंड दैट्स इट. वो सब सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी पाकिस्तान की।
लेकिन इससे निकलने का तरीका क्या है? क्या क्या कोई सिविलियन गवर्नमेंट इतनी स्ट्रांग हो सकती है कि वो कहे आर्मी को कि जी आपने बस अपने काम से काम रखना है?
कभी नहीं होगा आरजू जी, पाकिस्तान में कभी नहीं हो सकता। आप, मैं आज आपको लिखवा के दे दूं, कोई आर्मी चीफ आपका आ गया, ठीक है, जहांगीर करामत टाइप का, जिसने बोला कि मैं चलो थोड़ा सा दूर रहता हूं इन सब चीजों से, वो बेचारा शरीफ आदमी था, उसको निपटा दिया इन लोगों ने। वरना पाकिस्तान में बहुत मुश्किल है आरजू जी। आपकी दो तीन चीजें हैं, क्योंकि आपने सवाल पूछा है, and this is a topic very close to my heart.